वीवो भाई यह काफी बड़िया फोल लॉंच करने वाला है वीवो के अगोरेडिंग वीवो वी 299 5G मलब वी स्लिए थोड़ी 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 तो एक्सपेंसिव होती है बढ़ स्टिल भाई बिख्ती तो जवरतसत था इस बात से तो को एडिनाय कर नहीं सकता बाग यह चेह पून अगस्ट के एंद तक आपको देखने को मिल सकता है तो हिस वीडियो थान कर देखने को मिल सकता है तो आज विड Halloween तो नहीं एक ring light type की flash देखने को मिल जाएगी backside में 3 camera मिलेंगे पतला phone होगा, हलका phone होगा वीवो की खास बात चो होती है display की बात करते है 6.78 inches का, full HD plus का OLED पैनल 120 Hz का, high refresh rate का panel वगेर, and punch hole वगेर जितने बड़िया बड़िया नमपर होते सारा आपको मिल जाएगे, 10 bit का पैनल वगेर, HDR का support वगेर, Dolby Atmos, Dolby Vision वगेर सब चीज़ आपको मिल जाएगी camera की बात करते है, back side में आपको 3 मिलेंगे primary camera 50 megapixel का OIS के साथ secondary camera आपको 8 megapixel का अवी, इसफ लिवाड की बात करते हैं, क्याही करनी मतलब आपको 50 megapixel मिल जाते है, वागे बात करते हैं, beauty मतलब Korean skin मना देते हैं, आप लोगो बागे बात करते हैं प्रोसेसर की तो स्नेप्टर न का 7778, 2 शी का प्रोसेसर जो किया है प्रोसेसर के साथ बागी बात करते हैं तो 4600 बैटरी लगी मतलब 4800 तक दे सकते हैं तो काफी अच्छा नमबर होता प्रोसेसर के अंदर मिलता है कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स की बात करते हैं तो 3.5 आपको नहीं मिलेगा अंडर डिस्प्ले फिंगर पिंट्स का है मिल जागा उसी के साथ आपको फंटच ओएस देखने को मिल जागा अंडरो ठेटिन आउटो डिबोक्स मिल जागा लपीडिया 4X रम टैप मिल जागी योफस 2.2 का स्टोरेश टैप मिल जागा स्टीडियो स्पीकर मिलेंगे आपको स्लोड देखने को नहीं मिल जागी बात करते में इंटेंट प्राइस की तो फोन के अंदर आपको 8GB RAM 256GB RAM 33,000 या सपास देखने को मिल सकती है नहीं है तो ऑफोन तो अच्छे होते हैं बत प्राइस जाद होते तो यह वाली सेम बात है स्पोन तो अच्छा है बस प्राइस ही जाद है यह चिज मैं बहुंगा बागी आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर बताओगी कि आप लोग वीवी 29 5G कर एक्साइट हो या झाल झाल